नमस्कार आप देख रहे बीस्टार न्यूस और मैं हूँ आपके साथ कोमल गंवार कोरोना वाइरस को लेकर लोगडाउन देश भर में जारी है जिसको देखते हुए सरकार कोशिश कर रहे है कि जनता तक हर तरीके की मदद पहुचाई रहे है उसको देखकर राजियो में कई दुकाने खोलने के फैसले लिए गए लेकिन आप दिल्ली की बात कर लेते हैं तो दिल्ली में कोर्णा संक्रमित मरीज मिलने का जो आखड़ा है वो बढ़ता ही जारा इसी को लेकर प्रेस कॉन्फरेंस कर रहे हैं कि सिम अरविंद केजिवाल क्या कहा है उन्होंने प्रेस कॉन्फरेंस में आए आप कौ सुनवाते हैं 2106 लोग ठीक होके गए थे आस्पतालों से 2106 लोग ठीक होके अपने घर गए थे आठेे हमें यानि की पिछले कि 580 लोग ठीक होके अपने घर गए थे तो एक तरह से दुगने से भी जादा लोग ठीक होके अपने घर पिछले हफते गए थे तो अगर हम ये देखें कि जितने लोग नए आए थे बिमारों के और जितने लोग ठीक होके गए अगर नेट देखें तो एक तरह से 566 लोग पिछले से पिछले हफते हमारे अस्पतालों में नेट आए थे और पिछले हफते के विल 34 लोग आए थे नेट तो एक तरह से पिछला हफता अच्छा रहा हम सब लोगों ने आप सब लोगोंने बड़ी कठिनाई के साथ ये जो लॉकडाउन है इसका पालन आप लोग कर रहे हैं और अगर हम इसी तरह से पालन करते रहें तो मुझे उम्मीद है इस महमारी से हम लोग निजात पा सकते हैं पिछले हफते रवीवार को जब मैं आपके सामने आया था मैंने कहा था कि अभी हम लोगोंने तै कि आए कि लॉकडाउन ऐस इस जारी रहेगा कोई रियायत नहीं दी जाएगी और 27 तारीख को हम लोग इस पे दुबारा निरने लेंगे कि लॉकडाउन को जारी इसमें कुछ रियायत देनी है कि नहीं देनी है तो ये की रियायत आज हम दे रहे हैं वो ये की परसों रात को केंदर सरकार ने कुछ तरह की दुकाने खोलने का निरने लिया है उस केंदर सरकार के आदेश को हम दिल्ली में भी लागू कर रहे है ये आदेश क्या है ये मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ जो एसेंशल सर्विसेज की दुकाने थी दवाई की दुकान किराने की दुकान खाने पिने की दुकान सबजियों की दुकान दूद की सर्विसेज वो जो एसेंशल सर्विसेज हैं वो तो जारी रहेंगे उसको कोई छेड ने रहा वो एसेटिस जारी रहेंगी वो खुली रहेंगी वो सप्लाई होती रहेंगी इसके अला हुआ कोई मार्केट में खोले जाएंगे कोई डीडिये मार्केट में खुलेगा कोई ये मार्केट वो मार्केट कोई मार्केट में खुलेंगे कोई शॉपिंग मॉल ने खुलेंगे कोई मार्केट कॉम्पलेक्स ने खुलेंगे लेकिन जो रेजडेंशिल एरियाज में अगैंची दुक्य दुकाने होती है, स्टेंड दुक्य कोई दुकाने है, नेबर्वूर की कोई दुकाने है, इककी दुक्य इस तरह की जो दुकाने है, उनको खोलने की इजाज़त केंदर सरकार ने दिये, उन इक्की दुक्की दुकाने जो नेबर हुड में है, स्टैंड अलोन है, रेजडेंशल एरियाज में है, उन दुकानों को जो केंदर सरकार ने इजाज़त दिये, वो दुकाने दिल्ली में भी खोली जाएंगी, कोई मार्क, मैं फिर से बता दू, कोई मार्केट ने खुलेंगे, कोई मार्केट कॉम्पलेक्स ने खुलेंगे, कोई शौपिंग मॉल्स ने खुलेंगे, लेकिन कंटेनमेंट एरिया में वो भी ने खुलेगी, जो एक्की दुकी दुकाने में बात कर रहा हूँ, रहेगी इसके अलावा अगला एक और हफता ये जो एक और आया है परसो केंदर सरकार का इसके अलावा और कोई कुछ खोलने की हम इजाजत अगले एक हफते तक तीन मही तक और नहीं दे रहे तीन महीने तक यतावत इसी तरह से जो रेस्ट्रिक्शन्स हैं वो जारी रहेंग पे काबू पाया है हमें इसे जारी रखना है किसी भी तरह से इसको अब आगे और बढ़ने नहीं देना तीन मही तक पूरे देश में प्रधान मंत्री जी ने लॉकडाउन का एलान किया है तीन मही के बाद केंदर सरकार इस पे क्या निरने लेती है उस पे निर्भर करेगा कि हम दिली के अंदर आगे इसको कैसे ले जाते हैं कि अंदर सरकार के निरने के बाद हम लोग आगे के अपनी दिशा तैय करेंगे एक अच्छी ख़बर है कल मैंने बताया था आप लोगों को प्लाजमा से अच्छे नतीजे आ रहे हैं प्लाजमा के जो अभी तक ट्राइल किये गए उसके अच्छे नतीजे आ रहे हैं एक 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 मरीज के उपर मैं खुद नजर रख रहा हूं कल एक मरीज थे एलन जेपी में जो की काफी उनकी नाजुक हालत थी और डाक्टरों के हिसाब से वो सिंक करते जा रहे थे उनको प्लाजमा दिया गया और उनकी मैं डीटेल्स में जाओंगा डीटेल्स में जाना सही नहीं है लेकिन उसको देखके हमारा उत्सा बड़ा है इस प्लाजमा थेरेपी को लेके कि इतने सीरियस मरीज भी ठीक हो सकते हैं इंसे मैं उमीद करता हूं कि वो पूरी तरह से स्वस्थ होके अपने घर जाएंगे अ और मैं एक-एक-एक हमारी कोशिश है कि कोई भी मरीज प्लाजमा का उसकी मौत नहीं होनी चाहिए किसी की भी मौत होती है तो बहुत दुख होता है हमारे डॉक्टर्स सभी अस्पतालों के डॉक्टर्स नर्सेज पूरी कोशिश करते हैं उन लोगों को बचाने की एक-एक एक जान बचाने की पूरी कोशिश करते हैं हमारी कोशिश है कि किसी भी वक्ति की मौत नी होने चाहिए एक एक वक्ति से मैं परस्नली उसकी खबर रख रहा हूँ एक एक मरीज की खबर रख रहा हूँ जो मरीज ठीक होके जा रहे हैं उन मरीजों को हम कह रहे हैं कि प्लाजमा डोनेट करो एक एक मरीज से मैं भी बात कर रहा हूँ मेरी टीम भी बात कर रही है और उन्हें प्रोटसाहन देते हैं कि आप डोनेट कीजिए मुझे बहुत खुशी है कि सब लोग आगे आके दूसरों की जान बचाना चाते है हर धर्म के लोग चाहिए वो किसी भी धर्म के हो किसी भी जातके हो सब लोगों के मन में एक जजबा है कि मेरी जान बची अब मैं किस तरह से दूसरों की जान बचा सकता हूँ मेरे मन में एक विचार आ रहा था मैं सोच रहा था कि कल को अब जब मैं पिछले कुछ दिनों से लोगों को blood donate करने के लिए plasma donate करने के लिए इतना हम लोग उनको प्रोटसाहित कर रहे हैं तो मेरे मन में एक विचार आ रहा था कि कल को कोई patient मान लेजे हिंदू है और बहुत serious है हो सकता है उसको मसल्मान का plazma उसकी जान बचाए मान लेजे कोई patient मसल्मान है बहुत serious है हो सकता है किसी हिंदू का plazma हिंदू के शरीर का plazma उसकी जान बचाए भगवान में जब धरती बनाई थी तो उसने तो इंसान बनाए थे हर इंसान की दो आखें हैं एक जैसा शरीर है लाल रंग का खून है उसी किसम का प्लाजमा है भग्मान ने तो हमारे बीच में कोई दिवार पैदा नहीं की भग्मान ने तो किसी किसम के ये धर्म वो धर्म हमारे बीच में किसी किसम की खाई पैदा नहीं की यह तो सब हमीं लोगों नहीं की हुई है करोना होता है तो सब को होता है करोना तो हिंदू को भी होता है करोना तो मुसल्मान को भी होता है और आपके शेरीर का प्लाजमा जब बचाता है तो भो हिंदो का प्लाजमा भी दूसरे को बचाता है, मुसल्मान का प्लाजमा भी बचाता है फ्र फिर ये दिवारे हम लोगों ने आपस में क्यों पैदा की हूई है कम से कम भी करोना की बिमारी से हम ये सीख तो ले सकते हैं अगर हमारे देश के सब लोग हिंदो, मुसल्मान, सिख, हैसाई, जैन, बौध हम सब मिलके एक साथ काम करेंगे, प्यार और महबबत से काम करेंगे तो ये देश को कोई नहीं हरा सकता, इस देश को इस देश के सामने पूरी दुनिया को जुकना पड़ेगा, हमरा देश इतना अच्छा है और अगर हम बट गए, आपस में लड़ते रहे, तो फिर कोई उमीद नी बचती है तो मुझे लगता है, इस से हमें ये सबक लेना चाहिए अगर आपके मन में कभी भी किसी कोई दुर्भावना आती है किसी दूसरे धरम के व्यक्ति के प्रति, तो ये सोच लेना कि हो सकता है उसका प्लाजमा कलगवा दिल्ली के रियाशी इलाकों में कुछ ही दुकाने खुली रहेंगी होट स्पोट्स में कोई भी दुकान नहीं खुलेगी जहां जहां दुकाने खुलेंगी वहां कुछ गाइडलाइन्स दी जाएंगी जिसके तहत ही दुकाने खुलेंगी मरीज जो प्लाजमा थरपी से ठीक हुए उसके बाद अब प्लाजमा डोनेट करने के लिए लोग सामने आ रहे हैं जो मरीज पहले कोर्णा से संक्रमित थे अब ठीक हो चुके हैं कोर्णा से जंग जी चुके उनका प्लाजमा दूसरे मरीजों की बॉडी में प्रवेश किया जाएगा चाहे वो हिंदु हो या मुसलिम प्लाजमा जो खुन का 55% भाग होता है उसे प्लाजमा कहाजाता है उसे दूसरे की बॉडी में चड़ाया जाएगा वistling वो प्लाजमा दूसरे की बॉडी में जाकर उस कोरोना वारस इसको खत्म करने का काम करेगा तो यहां पर देखने वाली बात होगी किस तरीके से यह थेरपी आगे भी काम करेगी लेकिन फिलाल इसी के साथ इतना ही देश और दुनिया के तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें AB Star News